नमस्कार, Kitchen ATM में आप सभी का स्वागत है। आज की हमारी रेसिपी है मोहनथाल। मोहनथाल गुजरात की ट्रेडिशनल स्वीट डिश है। इसे दो तरीके से बनाया जाता है। एक बनता है थोड़ा सॉफ्ट हलवे के टेक्सचर जैसा और दूसरा बर्फी की तरह। मोहनथाल बनाने के लिए लेंगे दो कप या ढाई सौ ग्राम बेसन। इसके लिए कोई भी नॉर्मल बेसन का यूज कर सकते हैं। एक कटोरी में लेंगे तीन चम्मच उबला हुआ गर्म दूध। इसमें ऐड करेंगे तीन चम्मच घी। दूध और घी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमें गर्म दूध ही यूज करना है जिससे कि घी मेल्ट होकर दूध में मिक्स हो जाए। अब बेसन में दूध और घी का जो हमने मिश्रण तैयार करके रखा था उसे बेसन में थोड़ा थोड़ा डालकर मिलाते जाना है, जिससे कि बेसन में यह चारों तरफ से अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। इस प्रोसेस को मोयन देना भी कहते हैं। हमने सारा दूध ऐड कर लिया है। दोनों हाथों से बेसन को रगड़ते हुए मोयन को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, बेसन में कोई भी गुठलियां नहीं है। हमें इसी तरीके से इसे तैयार करना है। अब एक आटा छानने वाली इस तरह की एक मीडियम छन्नी लेंगे और उसमें बेसन को डालकर इसे रगड़ते हुए छान लेंगे। बेसन में मोयन देकर इस तरह छान लेने से जब हम इस मिठाई को तैयार करेंगे तो उसका टेक्सचर हल्का दानेदार आएगा। बेसन छन गया है और इसकी सारी गुठलियां भी खत्म हो गई हैं। छान लेने के बाद बेसन हल्का दानेदार कुछ इस तरह का हो जाता है। अब इसे हम एक दूसरे बाउल में पलट लेंगे। बेसन को ढककर थोड़ी देर सेट होने के लिए रख देंगे। लगभग आधा घंटा हो गया है। बेसन भी हमारा अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब एक पैन में डालेंगे दो सौ ग्राम घी। घी पिघल जाने पर इसमें छना हुआ बेसन डाल देंगे। धीमी आंच पर बेसन को लगातार चलाते हुए भूनेंगे। जैसे जैसे बेसन फ्राई होगा यह थोड़ा सॉफ्ट होता जाएगा। धीमी आंच पर बेसन को भूनने के लिए पंद्रह से बीस मिनट का समय लगता है। इसे भूनते समय गैस का फ्लेम बिल्कुल भी हाई पर ना करें, क्योंकि इससे बेसन बहुत जल्दी ब्राउन हो जाता है और इससे मिठाई का टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। बेसन को चलाते हुए लगभग अठारह मिनट हो गए हैं। इसका कलर भी हल्का चेंज हो गया है और ये अच्छी तरह से भून चुका है। अब हम आधा कप दूध लेंगे और इसे बेसन में थोड़ा थोड़ा ऐड कर अच्छी तरह से मिक्स करते जाना है। दूध डालते ही बेसन में झाग आ जा रहा है, तो इस समय हमें बेसन को जल्दी जल्दी चलाते हुए मिक्स करते जाना है। मोहनथाल बनाने के लिए ट्रेडिशनली इसमें मावा मिक्स किया जाता है, लेकिन आज हम इसे बिना मावे के ही बनाने वाले हैं। बेसन में जो हम दूध ऐड कर रहे हैं ये बिल्कुल मावे जैसा ही काम करेगा और इसका टेस्ट मावा से बनकर तैयार होने वाले मोहनथाल से भी अच्छा आएगा। कई बार हमारे पास घर में मावा उपलब्ध नहीं होता है, ऐसे में हम इसे दूध से भी तैयार कर सकते हैं। बेसन ने दूध को अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर लिया है। इसे एक से दो मिनट और चला लेंगे। बेसन भून गया है, गैस बंद कर इसे साइड में रख देते हैं। जब तक यह ठंडा हो रहा है हम इसके लिए चाशनी तैयार कर लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए एक पैन में डालेंगे एक कप चीनी और एक कप पानी।
जिस कप से हमने बेसन को मेजर किया था उसी कप से बाकी सभी चीज़ों को मेजर करें। चीनी घुलने तक अब इसे पका लेंगे। चाशनी में उबाल आना शुरू हो गया है और चीनी भी अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है। फ्लेवर के लिए ऐड करेंगे केसर वाला पानी। मैंने एक घंटे पहले ही तीन चम्मच गर्म पानी में थोड़े से केसर के रेशे डालकर भीगने के लिए रख दिया था। इसे मिक्स कर एक से दो मिनट के लिए और पका लेंगे। मोहनथाल के लिए चाशनी हल्की गाढ़ी होनी चाहिए। इसे चेक करने के लिए चाशनी को चम्मच में निकालकर थोड़ा ठंडा कर इसे उंगलियों से चेक करने पर यह हल्की चिपचिपी लग रही है। चाशनी को हमें इतना ही पकाना है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। चाशनी अभी हमारी गर्म है। इसे गर्म रहते ही तुरंत भुने हुए बेसन के ऊपर डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। इस समय गैस को ऑन नहीं करना है और लगातार इसे चम्मच से चलाते रहना है। चाशनी अभी हमारी गर्म है तो ये बेसन के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगी। अभी आपको देखने पर यह गीला लग रहा होगा, लेकिन चाशनी जैसे जैसे ठंडी होगी यह अपने आप गाढ़ा हो जाएगा। यदि आपको लगे कि यह ज्यादा पतला हो गया है तो इसे थोड़ी देर के लिए गैस पर रखकर गर्म कर लें। बेसन और चाशनी को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसे ढककर एक से दो घंटे के लिए छोड़ देंगे। लगभग दो घंटे बाद इसे निकालकर किसी थाली में पलट लेंगे। मोहनथाल मिठाई सर्व करने के लिए तैयार है। ऊपर से कटे हुए बादाम और पिस्ता से गार्निश करेंगे। इसे देखने पर ही पता चल रहा है कि यह मिठाई कितनी दानेदार बनकर तैयार हुई है। यह मिठाई बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है और इसे आप फ्रिज में दस से पंद्रह दिनों के लिए रखकर स्टोर कर सकते हैं। आशा है मोहनथाल की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। आपसे अनुरोध है कि हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.